Hey winners, rice water का ये वीडियो आपको क्यों देखना चाहिए? क्योंकि चावल का पानी यानी rice water इतना सस्ता ओवरऑल हेल्थ टॉनिक है जिसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है, जिसमें मौजूद antioxidants, amino acids, starch, humectants, इन सब के इतने सारे अमेजिंग हेल्थ बेनिफिट्स हैं जो बेनिफिट्स चाइना, जापान और कोरिया जैसे कंट्रीज ले रहे हैं, जिनको जान करके आप भी हैरान रह जाओगे। पर क्या आप जानते हैं प्राचीन भारत में हमारी हेल्थ को रिटेन करने में इसका काफी अहम योगदान था और इसको आयुर्वेद में भैषज्य रत्नावली में तंडुलोदका के नाम से वर्णित किया गया है। तो इस rice water के, चावल के पानी के आपके बालों, गालों यानी skin, digestive health, general health, female complications में क्या-क्या बेनिफिट हैं और इसको कैसे बनाना है और किस तरह से यूज करना है और क्यों अभी से आपको इसको यूज करने का मन करेगा, इस वीडियो में जानते हैं। पूरा वीडियो समझना बहुत ध्यान से। Rice water China, Japan, Korea में सेंचुरी से यूज किया जा रहा है हेयर हेल्थ के लिए। और चाइना में हुआंगलो याओ नाम का एक विलेज है जिसको वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट हेयर विलेज कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ की रेड याओ वुमेन, जिनको रियल लाइफ रपंजल्स भी कहा जाता है, जिनके बाल 6 फीट तक लंबे होते हैं, 6 फीट, कईयों के तो 80 साल की उम्र तक भी बाल सफेद नहीं होते। और 250 से ज्यादा लेडीज ने बालों को लेकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया था यहाँ पर। और सुनो, इनकी स्किन हमेशा यंग बनी रहती है और इनकी जनरल हेल्थ भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया रहती है, जिसका क्रेडिट ये सिर्फ एक इंग्रेडिएंट को देते हैं, चावल का पानी यानी rice water हमारी हेयर हेल्थ के लिए, बालों के लिए वरदान है। और आज मॉडर्न एरा में भी rice water पर बहुत सारी स्टडीज पब्लिश हो रही हैं, जिसमें से एक पब्लिश हुई थी international journal of cosmetic science में, जिसमें कहा गया कि rice water एक बेस्ट हेयर ट्रीटमेंट है जो हेयर इलास्टिसिटी में, सरफेस फ्रिक्शन में सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट कर सकता है। और वहां इसको बेस्ट नेचुरल हेयर टॉनिक कहा गया है, जिसके इफेक्ट्स कई हजारों रुपए के हेयर ट्रीटमेंट से भी ज्यादा अच्छे हो सकते हैं। जैसे ये फ्रीजी हेयर को खत्म करता है, स्प्लिट एंड्स को कम कर देता है, बालों की ड्राइनेस खत्म कर सकता है, हेयर हमारे स्मूथ कर देता है। और इतना ही नहीं, बालों का झड़ना तक इससे रुक जाता है, बाल जल्दी सफेद नहीं होते, क्योंकि rice water is rich in inositol, जो कि एक कार्बोहाइड्रेट है जो बालों को मजबूती देता है, उनकी इलास्टिसिटी बढ़ाता है और सरफेस फ्रिक्शन को कम करता है, जिस वजह से हमारा हेयर डैमेज और ब्रेकेज एकदम से रुक जाता है। और कई जगह पर Hair Fall रोकने के लिए इनोसिटॉल के सप्लीमेंट्स भी दिए जाते हैं, पर rice water में आपको नेचुरली ही मिल जाता है। और देखो, हेयर हेल्थ मेनली दो चीजों से जुड़ी होती है, स्किन और हेयर। और स्किन और हेयर जब अपना अपना प्रोटीन बनाते रहते हैं तो स्किन यंग रहती है और हेयर हेल्दी बने रहते हैं। अब स्किन के प्रोटीन को कोलाजन कहते हैं और हेयर जिस प्रोटीन से बनते हैं उनको कैरेटिन कहते हैं। और ये बनते हैं अमाइनो एसिड से, जो इस rice water में 15 से 20% तक होते हैं, जिससे बालों की ग्रोथ एक्सेलरेट हो जाती है। और जानते हैं rice water में 75% तक स्टार्च होता है और स्टार्च बालों के किसी भी डैमेज को रिपेयर करता है, क्योंकि स्टार्च के जो पार्टिकल्स होते हैं वो हेयर के डैमेज एरिया में चले जाते हैं और बालों की उस जगह को रिपेयर कर देते हैं, स्मूथ कर देते हैं और टूटना एकदम से बंद हो जाता है। तो अगर बाल खराब हैं, रूखे हैं, झड़ रहे हैं, हेयर क्यूटिकल्स ब्रेक हो रहे हैं, तो rice water can really help.
और अगर बाल हेल्दी भी हैं तो भी उनकी हेल्थ को और ज़्यादा बढ़िया करने के लिए rice water यूज करना है आपको ज़रूर बालों पे। और अब तक जो केमिकल्स हमने यूज किए हैं, बालों को डैमेज किया है हमने, ये rice water उनके इफेक्ट्स को भी काफ़ी हद तक कम कर देता है। तो इस rice water को कैसे बनाना है और कैसे इसको यूज करना है कि आप इसका मैक्सिमम बेनिफिट पहली बार से ही ले सको, इसको वीडियो के लास्ट में आपको समझाऊंगा, क्योंकि ये सिर्फ एक हमारे बालों के लिए अच्छा नहीं है बल्कि और बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं जिसके सभी यूजेस वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा, इसलिए अंत तक बहुत ध्यान से देखना। तो इस rice water का जो सेकंड बेनिफिट हमें मिल सकता है वो मिल सकता है हमारी स्किन के लिए। rice water हमारी स्किन की 80% प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। जी हाँ, और कोरियन स्किन जिसको glass skin के नाम से जाना जाता है, लोग लाखों रुपए खर्च करते हैं वो ट्रीटमेंट्स करवाने के लिए, केमिकल से करवाने के लिए, वो आपको rice water के रेगुलर यूज से बहुत ही रीजनेबली मिल सकते हैं, क्योंकि इसमें होते हैं B vitamins, vitamin E, vitamin C और कई मिनरल्स, एंटीऑक्सीडेंट्स। ये स्किन की लगभग हर प्रॉब्लम को खत्म कर सकते हैं, जैसे रिंकल्स हो गए, ओपन पोर्स हो गए, ड्राइनेस की प्रॉब्लम हो गई, स्किन पे स्पॉट्स हो गए, पिगमेंटेशन हो गई, इचिंग हो गई, एक्नेस हो गए। क्योंकि विटामिन ई स्किन रिन्यूअल का काम करता है, विटामिन बी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है स्किन को, और सबसे जरूरी इसमें होता है इनोसिटॉल, जो कि कोलाजन प्रोडक्शन में हेल्प करता है, जिससे सेल्स लगातार रीजनरेट होते रहते हैं और स्किन सही कोलाजन प्रोडक्शन करने लगती है। तो अगर ऐसा होगा तो स्किन पर किसी भी ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि कोलाजन प्रोडक्शन से स्किन सेल्स रिपेयर होते हैं। कोलाजन एजिंग के साइंस को भी कम कर देता है, जिससे रिंकल्स और डार्क स्पॉट्स धीरे-धीरे कम होने लगते हैं, और ये स्किन को टाइट करता है, जिससे स्किन अपनी एज से लगभग 10 साल कम दिखती है। और अगर बिना डेंजरस केमिकल्स का कोई नेचुरल सनस्क्रीन आप ढूंढ रहे हो तो यूज rice water, जो कि आपकी स्किन पर एक एक्स्ट्रा प्रोटेक्टिव शील्ड बना देता है, जो कि यूवी रेज से आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करता है। और अगर सन डैमेज या टैनिंग हो भी गई है तो उसको भी लगातार कम कर सकता है अगर आप इसको रेगुलरली इंप्रूव इंप्रूव नहीं, रेगुलरली यूज करते हैं। और बिना किसी केमिकल के ये हमारी स्किन को बेनिफिट देता है। और इस पर तो कई सारी क्लिनिकल रिसर्चेज हो चुकी हैं, जिनके लिंक्स भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, जरूर चेक कीजिएगा। नेक्स्ट, ये हमारी डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए बहुत अच्छा, आपके गट के लिए, पेट की किसी भी तरह की समस्या हो, गैस्ट्रिक इश्यूज हो, एसिड रिफ्लक्स होता हो, इनडाइजेशन होता हो, उन सब के लिए बहुत बढ़िया है। क्योंकि ये जो स्टार्ची कंटेंट इसके अंदर होता है ना, ये गुड बैक्टीरियाज एक्चुअली इसमें डेवलप हो जाते हैं, जो हमारी गट को काफी ज्यादा हेल्प करता है। और साउथ इंडिया में तो इसको मॉर्निंग में एक ड्रिंक की तरह लिया जाता है, रोज सुबह इसकी कांजी बनाई जाती है। बहुत सी रेसिपीज आपको मिल जाएंगी कि आप किस किस बढ़िया बढ़िया तरीके से कांजी बना सकते हैं, और इसका एक तरीका मैं भी आपको बताऊंगा अभी। एक दो बार में ही आपको इसका इतना कमाल रिजल्ट मिलेगा, और अगर मिले तो वीडियो पर लाइक नहीं चाहिए, सिर्फ ये चीज़ें और लोगों के साथ शेयर करना ताकि औरों की लाइफ में भी ये कुछ वैल्यू ऐड कर सकें। और हाँ, हम कई बार जो बाजार से वो महंगे महंगे प्रीबायोटिक्स, प्रोबायोटिक्स जो कई बार ड्रिंक्स लेके आते हैं, उतना ही बेनिफिट आपको rice water दे सकता है, जिसको आप घर पर बहुत आसानी से बना सकते हो, बहुत कम कीमत में, बिना किसी प्रिजर्वेटिव के, बिना किसी आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंस और केमिकल के।
आपको बहुत बढ़िया बेनिफिट्स दे सकता है ये प्रोबायोटिक। और अगर किसी को यूरिन की कोई भी प्रॉब्लम है, चाहे वो बर्निंग सेंसेशन होती हो यूरिनेशन में, या फिर किसी को यूटीआई हो, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो, उसमें भी काफी मददगार होता है चावल का पानी। नेक्स्ट, ये हमारी जनरल हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा बढ़िया है। अगर हमारी बॉडी से कभी भी न्यूट्रिशन का लॉस हो जाता है, जैसे किसी को डायरिया हो गया, लूज मोशंस लग गए, उस टाइम पर न्यूट्रिशन लॉस होता है, उसमें चावल का पानी आप बहुत ही बढ़िया काम करेगा। और आपने देखा होगा जब बच्चा, छोटा बच्चा जो टॉडलर होता है, जब वो अपनी मदर फीड से उसको हम पानी पर या किसी और चीज़ पर लेकर के आते हैं तो उसको चावल का पानी दिया जाता है। और ये आपके बॉडी से जो न्यूट्रिशन लॉस कई बार हो जाता है स्वेटिंग के दौरान, या फिर जो लोग जिमिंग करते हैं, जो लोग एक्सरसाइज करते हैं, हैवी वर्कआउट करते हैं, कई लोग ड्रिंक बहुत ज़्यादा करते हैं जिससे यूरिन के थ्रू उनका न्यूट्रिशन लॉस होता है, तो उन सब के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है अगर आप इसको अर्ली मॉर्निंग लेते हैं एज एन एनर्जी ड्रिंक। कई जगह पर इस चावल के पानी को मांड कहा जाता है, कई लोग इसकी कांजी बना करके पीते हैं। तो क्या कभी आपने इस rice water को यूज किया है? अगर किया है तो कमेंट करके जरूर बताना कि आपने इससे क्या-क्या बेनिफिट्स लिए हैं, और अगर नहीं किया तो मुझे प्रॉमिस जरूर कर देना कमेंट सेक्शन में, मुझे अच्छा लगता है पढ़ के कि आप इसको जरूर से जरूर यूज करोगे। और अभी जैसे नॉर्थ इंडिया में और बहुत सी जगह पर गर्मियां आने वाली हैं, तो ये एक नेचुरल कूलेंट है हमारी बॉडी का, हमारी बॉडी को कूलिंग प्रोवाइड करता है। तो ये गर्मियों में तो एक बहुत बढ़िया अमृत हो सकता है हमारी डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए, हमारी ओवरऑल एनर्जी के लिए, और एक कूलेंट की तरह, कूलिंग ड्रिंक की तरह हम इसको यूज कर सकते हैं। अच्छा, आयुर्वेद में इस rice water को फीमेल हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया बताया गया है। किसी भी तरह की फीमेल कॉम्प्लिकेशन हो, चाहे वो मेंस्ट्रुअल किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो, पीरियड्स में पेन होता हो, हैवी ब्लीडिंग होती हो, ल्यूकोरिया जिसको वाइट डिस्चार्ज बोलते हो वो हो, या किसी भी तरह का फीमेल इशू हो, उसको अगर आप एड्रेस करना चाहते हैं तो बहुत बढ़िया चमत्कारी रूप से बेनिफिट्स दे सकता है आपको चावल का पानी। इनफैक्ट अगर आपको यकीन नहीं होता तो सिर्फ एक बार आप इसको यूज करके देखिए, किसी भी ऐसे चैलेंज में जो अभी मैंने आपको बताया, आपको एक दो बार में ही उसका काफी इंपैक्ट देखने को मिलेगा। अब rice water बनाने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एक कप चावल ले लेने हैं। उस चावल को किसी कंटेनर में डाल दो, अगर वो मिट्टी का हो बहुत बढ़िया, कांच का हो तो भी बढ़िया, या फिर स्टील का हो आप उसमें भी डाल सकते हैं। इसको आप अच्छे से एक दो बार दो कप पानी डाल करके इसको अच्छे से धो लीजिए, ताकि इसमें से जितनी भी इंप्योरिटीज हैं, डस्ट है, डर्ट है, वो निकल जाए। फिर इस पानी को रिंस करने के बाद ये जो गीले राइस हैं, जो साफ राइस हैं, इसमें दो कप पानी आपने डाल देना है और फिर इसको दो घंटे तक ढक करके रख दीजिए। दो घंटे बाद इस चावल को अच्छे से पानी में घुमा करके ये चावल को छान लीजिए और पानी को निकाल लीजिए और हो गया आपका rice water तैयार। सेकंड, आप एक काम कर सकते हो कि ये जो चावल आपने भिगोए, इनको एक दिन से लेके दो दिन तक भी भिगो सकते हो। ये सबसे ज्यादा बेनिफिट आपको देगा, क्योंकि एक से दो दिन तक जब आपको आप इसको भिगोते हैं तो इसमें गुड बैक्टीरियाज डेवलप हो जाते हैं, फर्मेंटेड हो जाते हैं ये राइस। वो चावल के पानी में हल्की सी स्मेल भी आपको देखने को मिलेगी। और दो दिन बाद आप वो चावल निकाल कर फेंक दीजिए, उस पानी को बॉटल में डाल लीजिए। तीसरा, हमारे घर में चावल लगातार बनते ही रहते हैं, हर एक के घर में बनते हैं। तो जब भी वो चावल बने, कोशिश कीजिए उसको प्रेशर कुकर की जगह किसी खुले बर्तन में बनाएं और जितना पानी आप उसमें डालते हैं उसमें 1.5 से 2 टाइम्स, डेढ़ से दो गुना पानी आप उसमें डाल दीजिए।
जब वो चावल उबल जाएंगे, वो जो एक्सेसिव पानी होगा उसको निकाल लीजिए। उसमें बहुत ज़्यादा उबलने से वो जो चावल के सभी गुण थे वो rice water में आ चुके हैं। इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं और ये डिफिकल्ट भी नहीं होगा, कोई एक्स्ट्रा प्रोसेस भी नहीं होगा, क्योंकि रेगुलर बेसिस पर हमारे घरों में चावल बनते रहते हैं। तो इन तीनों मेथड से आप ये rice water बना सकते हैं। इस वाटर को बनाने के बाद आप इसको किसी कंटेनर में डाल सकते हैं या किसी स्प्रे बॉटल में डाल लीजिए। अब अगर आपको अपने हेयर के लिए यूज़ करना है तो हेयर वॉश करने से पहले आप इसका स्प्रे अच्छे से अपने स्किन पर, हेड का जो स्कैल्प है वहां पर, अपने बालों पर अच्छे से कर लीजिए। बालों को फोल्ड कर लीजिए अगर बाल लंबे हैं तो। आप इसको 30 मिनट्स तक रहने दीजिए और स्प्रे बॉटल यूज करेंगे तो अच्छे से आपके बालों में सब जगह ये चला जाएगा। 30 मिनट्स आपने रहने दिया, उसके बाद आपने अपना हेड वॉश कर लिया। आप चाहें तो शैम्पू भी कर सकते हैं और अगर चाहें तो सिर्फ इसी चावल का पानी जो बाकी बच गया हो उससे अपने बालों को रिंस कर सकते हैं। इन्हीं तीनों तरह के किसी भी तरह के पानी को बना के आप अपनी स्किन के लिए भी यूज कर सकते हैं एज अ टोनर। आप स्प्रे बॉटल से इसको अपने स्किन पर अच्छे से स्प्रे कर सकते हैं और उसको एयर ड्राई कर लीजिए, यानी उसको पहुंचना नहीं है, उसको लगा रहने दीजिए। यही काम करेगा एक सनस्क्रीन का भी। अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं इसको अपनी स्किन, स्किन पर लगा लीजिए। और जो फर्मेंटेड राइस थे जिसका पानी हमने बनाया दो दिन रखने के बाद, फर्मेंट करने के बाद, उस पानी को एज अ Face वॉश आप यूज कर सकते हैं, या अगर उस पानी को आप अपनी स्किन पर लगाएंगे तो उसको 15 से 20 मिनट अपनी स्किन पर रहने दीजिए और उसके बाद Face वॉश कर लीजिए। लेकिन अगर आप सिर्फ भिगो करके, दो से चार घंटे भिगो करके, या फिर वो जो उबले हुए चावल का पानी स्किन पर लगा रहे हैं तो उसको आप लगे रहना देना, दे सकते हैं, लगे रहने दे सकते हैं, ताकि वो आपकी स्किन को नरिश करता रहे। तीसरा, अगर आप इसको डाइजेस्टिव हेल्थ, फीमेल इश्यूज के लिए या फिर अपनी जनरल हेल्थ के लिए, अपनी gut health के लिए यूज़ करना चाहते हैं, एनर्जी ड्रिंक के लिए यूज़ करना चाहते हैं, तो आपको यही मेथड फॉलो करना है कि आपको एक कप चावल अच्छे से साफ करके, धो करके, ताकि उसकी इंप्योरिटीज निकल जाए, डर्ट निकल जाए, उसको दो कप पानी में अच्छे से भिगो देना है। उसको चार से छः घंटे तक भीगा रहने देना है। छः घंटे तक भीगा रहने के बाद उस चावल को निकाल लीजिए और वो पानी तैयार है आपके पीने के लिए। उसमें आप हल्का सा सेंधा नमक ऐड कर सकते हैं और उसको एम्प्टी स्टमक या कभी भी दिन में सिप सिप करके पी सकते हैं। दिन में 60 एम एल तक आप वो पानी पी सकते हैं, किसी भी डाइजेस्टिव इशू के लिए, किसी भी फीमेल इशू के लिए, गट इशू के लिए और जनरल हेल्थ के लिए, एनर्जी ड्रिंक के लिए। और अगर आप चाहें तो उसकी कांजी भी बना सकते हैं, यानी आपने चावल भिगोए, जितने चावल हैं उसको छः से आठ गुना पानी आपने उसमें डाल करके भिगो दिया, उसके बाद चार से छः घंटे तक उनको भीगा रहने दिया, उसके बाद उसको अच्छे से किसी भी जार में, मिक्सी में डाल के आपने क्रश कर लिया चावलों को भी बीच में, उसमें आपने थोड़ा सा दही ऐड किया, उसमें आपने अपने स्वाद अनुसार नमक, काली मिर्च, you know जीरा का पाउडर आप उसमें डाल सकते हैं। कई लोग तो वो कांजी को छौंक लगा के, यानी उसका तड़का लगा करके देसी घी में जीरा, प्याज डाल करके, टमाटर डाल करके, करी लीव्स डाल करके उसको इस तरह से भी बनाते हैं और वो छौंक को उस चावल के पानी में ऐड कर देते हैं और उसमें एक कप दही भी डाल देते हैं। दो तीन चीजें ध्यान देनी यहाँ बहुत जरूरी है। सबसे पहला तो आप कोशिश कीजिए कि अनपॉलिश्ड राइस आपको मिल जाए, किसी भी तरह का वाइट राइस, राइस हो, राइस।
वाइट राइस हो, ब्राउन राइस हो, रेड राइस हो, किसी भी तरह का राइस हो, लेकिन वो अनपॉलिश्ड हो, आपको मिल जाए। दूसरा, आप ये जो rice water बनाने का तरीका बताया, इससे बना करके आप इसको तीन से चार दिन तक अगर फ्रिज में रख लेते हैं तो आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं। लेकिन मैं ये कहूँगा कि आप इसको हर बार फ्रेश बना करके ही यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, जिसमें कोई ज़्यादा मेहनत नहीं लगती। अगर आप ज़्यादा टाइम नहीं रखना चाहते तो सिर्फ दो घंटे के लिए भिगो करके रख देंगे, उसके बाद rice water को आप हर एक डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए, हेयर के लिए, स्किन के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब आप पूछेंगे इसको कितनी बार यूज़ कर सकते हैं, तो इसको चाहो तो आप डेली यूज़ कर सकते हो। बहुत से लोग तो अपनी स्किन को बेटर करने के लिए थर्टी डेज का चैलेंज लेते हैं कि you know वो एक बार जो आपने rice water बनाया दो से तीन दिन चल जाता है अगर आप उसको फ्रिज में रख देंगे तो। लेकिन अगर आप डेली भी बनाना चाहते हैं, it's not that difficult. सुबह सुबह थोड़ा सा भिगोया, दो घंटे बाद आप उसको यूज़ कर लीजिए एज अ टोनर आपके हेयर के लिए। तो कई लोग तो थर्टी डेज तक रेगुलर करते हैं, तो आप रेगुलर कर सकते हैं। लेकिन अगर आप हेयर पे यूज़ करते हैं और अगर ये हल्का सा ड्राई करे, हल्का सा, जो कि कोई नुकसान वाली बात नहीं है, क्योंकि स्टार्च जो है वो आपके बालों को रिपेयर कर रहा है, वहां पर जाकर के इकट्ठा हो रहा है, तो वो हल्का सा कई लोगों को ड्राई कर सकता है। तो उस केस में आप वीक में एक या दो बार आप इसको अपने बालों के लिए यूज़ कर सकते हैं। स्किन पर आप जब चाहें जितना चाहें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, बालों के लिए मैंने एक बहुत बढ़िया आयुर्वेदिक शैम्पू भी आपको बताया था, क्या आपने वो यूज़ करना शुरू किया? अगर आपने वो वीडियो ही नहीं देखा तो वो वीडियो एंड स्क्रीन में आ जाएगा, ये वीडियो ज़रूर देखना। बहुत लोगों को बहुत बेनिफिट इससे हो रहा है। मेरे पास रेगुलर बेसिस पर कमेंट्स आ रहे हैं कि इस वीडियो ने उनके बालों की हेल्थ को काफ़ी बेटर कर दिया है। तो ज़रूर देखिएगा, बहुत रीजनेबल कॉस्ट में अमेजिंग आयुर्वेदिक शैम्पू घर पर ही आप कैसे बना सकते हैं। तो मैंने आपको पांच Benefits बताए। सबसे पहला आपके हेयर के लिए, दूसरा आपकी स्किन के लिए, तीसरा आपकी डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए, चौथा आपकी जनरल हेल्थ के लिए, पांचवा फीमेल हेल्थ के लिए। लेकिन एक बेनिफिट और रह गया। इसका एक बेनिफिट और है कि ये बहुत ही शानदार, बहुत बढ़िया फर्टिलाइजर है। अगर आपके पास चावल का पानी एक्स्ट्रा बच जाता है तो आप इसको अपने प्लांट्स में, अपने पौधों में डाल सकते हैं। ये बढ़िया फर्टिलाइजर का काम करेगा, वो भी खिलखिलाएंगे, उनकी भी हेल्थ बढ़िया हो जाएगी। और अगर आपकी हेल्थ किसी भी मायने में बेटर हो रही हो मेरे किसी भी वीडियो से, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। खुशी मिलती है, अच्छा लगता है जब पता चलता है कि ये वीडियोस लोगों की लाइफ में बेनिफिट और वैल्यू ऐड कर रहे हैं और आपके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ रही है, आपकी ज़िंदगी में कोई हेल्थ का बेनिफिट हो रहा है, तो मेरे लिए ये सबसे बड़ी मोटिवेशन बन जाती है कि मैं ऐसे और वीडियोस आपके लिए लाता रहूं जो आपकी ज़िंदगी में अमेजिंग चेंजेस लेकर के आते रहें। तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि किस वीडियो से आपने क्या बेनिफिट लिया है और मेरे साथ जुड़े रहिए। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लो, क्योंकि ऐसे और वीडियोज़ आपकी Overall Health को बेटर करने के लिए मैं लेकर के आता रहता हूं। और इसी बहाने हम कनेक्टेड भी रहेंगे, जुड़े भी रहेंगे, क्योंकि मैं आपको तब तक छोड़ने वाला नहीं हूं जब तक आप अपनी सेहत को, अपनी हेल्थ को, अपनी विगर को, वाइटैलिटी को नेक्स्ट लेवल पर नहीं ले जाते और अपनी लाइफ को खुशियों से नहीं भर देते। जुड़े रहिए। Thank you so much.